तो दोस्तो अगर आप हमारे यूटीब चैनल पर पहली बार आए हैं तो खिर पे हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और साथी साथ उसके बगल की घंटी को दबादें इससे क्या होगा कि हम जब भी कोई नई टेक्नलोजी वीडियो लेकर आएंगे तो उसकी इफ समस्या हो रही है देखी यहाँ पर लोगों के पास तरह तरह की समस्या है किसी के पास जो है अभी तक ओटीब नहीं आया है और किसी के पास जो है अभी ओटीब डालने का अप्शन नहीं आया ठीक है तो आज हम इसी के बारे में चैचा करेंगे तो देखें दोस्तों अगर आपके mobile number पर OTP नहीं आया है तो जब आपने login किया था तो उस बक्त आपने mobile number जो है गलत डाला होगा जिसके वजह से उस गलत mobile number पर जो है आपका OTP जा चुका होगा जिसके वजह से आपके पास OTP नहीं आ पाया है ठेक है चली अब बात कर लेते हैं कि जिनका जो है OTP डालने का option नहीं आया है वो क्या करेंगी तो देखिए इसका एक ही reason हो सकता है कि यह जो आपने जितने भी सारे कारे भरे है upload किये है स्बीन बिहार में यह सारे कारे जो है आपके अनुसंसित नहीं हुए होंगे ठीक है, यह जो अनुसंसित का option दिखा रहा है अब मेरे यह अनुसंसित आपके सारी कारी में नहीं हुआ होगा इसलिए जो है आपको OTP यालने का option नहीं आया है आप लोग check किजिएगा जरा ध्यान से क्योंकि जब सारा कार्य अनुसंसित हो जाएगा तो आपको OTP डालने का option खुद बखुद देखने को मिल जाएगा ठीक है तो जो काम विचारा धिन में दिखा रहा है आप लोग कुछ और भी दिन इंतजार कीजिए और वहाँ पर देख लिजिए कि कौन सा कार्य आप लोगों का देख लिजिए का ठीक है तो इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ यही था कि कुछ लोगों को यह confusion था कि OTP डालने का option कहां आएगा और OTP क्यूं नहीं आया है तो देखिए OTP आपने जो है लोगिंग करते वक्त नमर गलत डाला होगा जिसके वज़ा से आपके मुबाइल नमर पर OTP नहीं आया होगा और आपके सारे कारे जो है अनुसर्सित नहीं हुए है जिसके वज़ा से आपको जो है OTP डालने का option अभी तक नहीं मिल पाया है और एक बात हम आपको बता देना चाहते है कि अगर आप अपना मुबाइल नमर चेक करना चाहते हो कि आपने सही डाला है या गलत डाला है तो इसके लिए आप अपने district के coordinator से contact कर सकते हो यही एक तरीका है या फिर आप तो यहाँ पर जो है पर प्रोफाइल पर किलिक करके अपना प्रोफाइल देख सकते हो यहाँ पर आपको mobile number की option पर देखिए mobile number का तो option दिया गया है लेकिन यहाँ पर जो है mobile number छिपा हुआ है क्योंकि सारा आंक अगर दिखता सारा digit दिखता तो हम पता लगा सकते थे कि हमने mobile number गलत डाला है या फिर सही डाला है तो इसलिए आप जो है अपने district के coordinator से contact करके यह पता कीजिए कि हमारे mobile number पर OTP क्यों नहीं आया है और वही आपको उसका कारण बताएंगे अगर आपने mobile number गलत डाला है तो उसको आप change कैसे करेंगे तो वो सारा काम आपको वही बताएंगे ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और साथी साथ ऐसे ही latest technology video देखने के लिए हमारे YouTube channel को subscribe करना ना भूले तो चलिए आज की वीडियो यही तब